Hello Everyone, मैं विपुल आप सभी का स्वागत करता हूं learnisiasmhub में। आज है 10 सितंबर 2020 और आज के डेट से जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन रहे हैं उन सभी को हम लोग बारी-बारी से देखेंगे पूरे डिटेल्स में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं अपने प्रीवियस डे क्वेश्चन से, जो कि मैंने आपको दिया था होमवर्क के तौर पर। तो क्वेश्चन है, टेलीफोन कंपनी वोडाफोन आइडिया को रीब्रांड कर क्या नाम कर दिया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है वी आई। हाल ही में वोडाफोन आइडिया को मर्ज करके उनको रीब्रांड करके नया नाम उनका रख दिया गया है। तो नया नाम क्या रख दिया गया उनका, वो है वी आई। चलिए अब आज के हम लोग current affairs को देखते हैं। आज का जो हमारा फर्स्ट जो current affairs है, किस देश में एप्पल अपना पहला फ्लोटिंग स्टोर खोलने जा रही है? तो एप्पल कंपनी जो है अपना फर्स्ट फ्लोटिंग स्टोर यानी कि तैरता हुआ वह स्टोर रहेगा, वह सिंगापुर कंट्री में वह खोलने के लिए जा रही है। बात करते हैं हम लोग सिंगापुर की, तो इसकी जो कंट्री है वो भी सिंगापुर ही है। और बात करते हैं इनसे करेंसी की, तो वह है सिंगापुर डॉलर। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हाल ही में किस बैंक ने signature Visa debit card launch किया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है बैंक ऑफ इंडिया। हाल ही में बैंक ऑफ इंडिया ने signature Visa debit card launch किया है। तो बात करें अगर बैंक ऑफ इंडिया की, तो इसकी जो स्थापना हुई थी वह हुई थी 7 सितंबर 1906 ईस्वी को, और इसका जो मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। और उसके जो अभी करंट अभी जो एमडी और सीईओ है वो कौन है? अतनु कुमार दास। क्लियर। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हाल ही में ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन का नया अध्यक्ष अनिल जैन को नियुक्त किया गया है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व का सर्वश्रेष्ठ बैंक कौन बन गया है? तो डीबीएस जो बैंक है, जिसका पूरा नाम है डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर, यह विश्व का सर्वश्रेष्ठ बैंक बन गया है। क्लियर। बात करें अगर हम लोग सिंगापुर की, तो हम लोग अभी बात कर ही लिए हैं सिंगापुर का कैपिटल क्या था? सिंगापुर, और इसकी करेंसी क्या है? Singapore dollar. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने पढ़ना लिखना अभियान शुरू किया है। वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? तो वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री का नाम है रमेश पोखरियाल। रमेश पोखरियाल भारत के वर्तमान शिक्षा मंत्री हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। किस राज्य सरकार ने अपना शिक्षा चैट बॉक्स आपका मित्र लॉन्च किया है? तो यह जो ऐप लॉन्च किया है, लॉन्च किया है हरियाणा सरकार ने। बात करें अगर हम लोग हरियाणा की, तो इसकी जो राजधानी है वह चंडीगढ़ है। इसके जो अभी करंट सीएम है वो है, उनका नाम है मनोहर लाल खट्टर। और अभी करंट इनके सी, यहाँ के गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। बात करें हरियाणा की लोकसभा सीटों की संख्या की, तो वह है दस। और इसी तरह से राज्यसभा सीट यहाँ पर कितने हैं कुल? टोटल पाँच। चलिए अपना आज का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा टेक्सटाइल इंडिया 2020 का आयोजन किया जाएगा? तो इसका जो सही जवाब है वह है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश द्वारा अभी हाल ही में टेक्सटाइल इंडिया 2020 का आयोजन किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। आज का हमारा यह लास्ट क्वेश्चन है। हाल ही में रेडियो खगोल शास्त्री गोविंद स्वरूप का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो इनका जो निधन हुआ है यह भारतीय रेडियो खगोल विज्ञान के जनक थे। कौन? गोविंद स्वरूप जी। तो इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो आज का हमारा टोटल जो क्वेश्चन का सीरीज़ था वो ख़त्म हुआ। और हमेशा की तरह जाते साथ मैं आप लोगों के लिए एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ। तो आज का जो होमवर्क क्वेश्चन है आप लोगों के लिए वह है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो चार ऑप्शन है इनके और इसमें से एक ऑप्शन सही है और आपको जो है इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तो आशा करता हूँ कि आपको आज का वीडियो हमेशा की तरह पसंद आया होगा। तो मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।